सारन में जहरीली शराब से मौत के बाद बिहार पुलिस और उत्पात पुलिस लगातार एक्शन मोड में हैं जिसका परिणाम है कि आए दिन शराबी और शराब बेचने वालों की गिरफतारी की जा रही है इसी कड़ी में एक बार फिर बेगुसराय उत्पात पुलिस ने बड़ी कारवाई करते हुए एक साथ 13 लोगों को शराब पीने और बेचने के मामले में गिरफतार किया है इन में से दो लोग शराब के कारवारी हैं वही 11 लोग शराब पीने वाले शामिल है बताते चलें कि शराब तसकर और शराब पीने वालों के खिलाफ उत्पात पुलिस लगातार कारवाई कर रही है इसी सिलसिले में बीती रात उत्पात पुलिस की टीम के द्वारा कारवाई विबिन थाना चेत्रों में की गई है फिलहाल उतपात पुलिस सभी को जेल भेजने की तैयारी में जुटी हुई है वही पकड़े गई एक शरावी ने बताया कि बिहार में जैरीली शराब पीने की खबर उनके पास है इसलिए अब वे शराब हाथ नहीं लगाएंगे वही दूसरे शरावी ने बताया कि कारवाई तो शराब बेजने वाले पर की जानी चाहिए शराब बिकता है तबी तो लोग पीते हैं शरावी ने यह भी बताया कि 50 रुपे में शराब धडल्ले से शहर में बिक रहा है वही इस संबन में उत्पाद थाना के थाना अध्यक्ष खुश्बू कुमारी ने बताया कि उत्पाद विभाग के टीम के द्वारा लगातार चापे मारी की गई है इसी सिलसिले में 19 तारीक की रात में 13 लोग शराब पीते और बेशते पकड़े गए हैं इनके पास से दो लिटर चुड़ाई शराब भी बरामत किया है का नाम हो तुमना इसे शराब मापियांओं के खिलाब अभियान जारी है और कितने लोगों को गिरफतार की थाए है और जो लोगों के द्वारा जो जनकारी दी जाती थाना पे या फोल पे उन पे त्रूबी जाकर के तुरंत सघन्ज आ चापे मारी की जाती है करेयल 19-12-2022 को शाथ आठ जगों पर शाप बार्टे करने के पार तेने लोगों की किरुपतारी हुई है इसमें दो लोग दो लिटर सुलाई स्राब के साथ पकड़े गए इन पर कारवाई की जा दिया तो सब पीने वाले हैं कि बेचने वाले हैं इसमें तेरे लोगों नो ल कि आदा दो ड्या आदा आरो दो आदा हैं कि आ देने हैं वाले हैं अदू आदारी ता का ददा अजयां फिरोगों नो अदूरी जाद़